नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। सो आज हम बात करेंगे motherson sumi के बारे में, जो कि आज के दिन एक सौ एक रुपये और पचानवे पैसे के आसपास यहाँ पे हमको क्लोजिंग देखने को मिली है। तकरीबन साढ़े पाँच परसेंट motherson sumi ने आज के दिन हमको यहाँ पे अपसाइड की ओर जाता हुआ देखने को मिला, जो कि एक बहुत बढ़िया यहाँ पे हम कहेंगे रिटर्न देखने को मिला है motherson sumi के अंदर। और यहाँ पे आप देखिए, जब से इसने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया उसके बाद यहाँ पे 82 से जो share है वो तकरीबन 101 रुपये के आसपास यहाँ पे अभी ट्रेड कर रहा है। सो बहुत ही बढ़िया रिटर्न हमको तकरीबन 20% रिटर्न हमको देखने को मिला है इसके अंदर, उससे ज़्यादा ही। और यहाँ पे हम इसके रिजल्ट के बारे में भी बात करेंगे कि इसका रिजल्ट अच्छा खासा यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिला है, जिसकी वजह से इसमें हमको आज के दिन देखिए आप वॉल्यूम कितना ज़्यादा इसमें देखने को मिला है। सो इसके बारे में हम पूरी वीडियो में डिटेल में बात करेंगे कि आने वाले टाइम में आपको क्या करना चाहिए, इसमें क्या यहाँ से ये share कितने ऊपर और जा सकता है और यहाँ से क्या हमको थोड़ी इसमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है या, या नहीं। सो आपको अगर यहाँ पे इसमें यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी है तो आप किन लेवल के ऊपर इसमें कर सकते हैं। सो इसको जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, वो यहाँ पे सब्सक्राइब के बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। साथ में बेल आइकन के ऊपर नोटिफिकेशन के ऊपर ऑल कर दीजिए ताकि जो भी मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ हो वो आप तक आराम से पहुँच सकें। सो आज के दिन आप देखिए निफ्टी फिफ्टी में भी आज के दिन हमको पॉजिटिव देखने को मिला, सारा तकरीबन डेढ़ परसेंट ऊपर की ओर गया है और यहाँ पे तकरीबन 9,980 के लेवल के आसपास यहाँ पे ये आज के दिन हमको मिला है, जो कि एक बहुत बढ़िया भी यहाँ पे इसका 10,000 का एक लेवल बनता है। अगर इसको यहाँ पे कल के दिन यहाँ पे ये तोड़ता है तो यहाँ से जो share है वो यहाँ से अपसाइड की ओर हमको अच्छा खासा देख जाता हुआ देखने को मिला है, मिलेगा। सो यहाँ पे 10,000 का एक इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको अगर यहाँ पे ये क्रॉस कर लेता है तो हमको यहाँ पे अच्छा खासा एक और बुलिश रैली देखने को मिल सकती है। उसके बाद यहाँ पे निफ्टी बैंक में भी देखेंगे तो निफ्टी बैंक भी आज 20,500 के लेवल के ऊपर इसने हमको क्लोजिंग दी है, जो कि ये भी निफ्टी बैंक के लिए भी आज के दिन अच्छी बात है। और इसके साथ ही हमको motherson sumi में भी साढ़े पाँच परसेंट यहाँ पे देखिए अपसाइड की ओर जाता हुआ देखने को मिला और यहाँ पे हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के ऊपर ही इसने यहाँ पे हमको क्लोजिंग दी है, वो भी वॉल्यूम के साथ, जो कि एक और अच्छी बात है motherson sumi के लिए। सो यहाँ से वॉल्यूम के साथ इसको तोड़ा इसने हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को, तो यहाँ से हम कहेंगे कि यहाँ से share जो है वो आप देखिए पहले आपको तकरीबन ये share जो था वो तकरीबन पचास रुपये के आसपास आपको देखने को मिल रहा था और पचास रुपये से यहाँ से जो share है उसने अच्छा खासा रिटर्न लगभग आपको यहाँ पे आपका पैसा जो है वो आपका डबल कर दिया है। पचास रुपये से अभी एक सौ एक के आसपास यहाँ पे ये चल रहा है। सो जहाँ से जैसे ये share जो है वो निचले अपने लेवल्स के ऊपर आया, सो आपको यहाँ पे मैं दिखा दूँ पहले 2020 के स्टार्टिंग में तकरीबन 150 के लेवल के ऊपर यहाँ पे ये चल रहा था। उसके बाद एक के लेवल के बाद यहाँ से जो share है 150 से सीधा 50 के आसपास आ गया और अभी यहाँ पे ये सौ रुपये के आसपास यहाँ पे अभी चल रहा है। सो 150 से ये नीचे आया, जो इसने यहाँ पे अपनी रैली दी थी 100 पॉइंट नीचे की, उसको बाद यहाँ पे ये आधा जो इसने जो अपनी गिरावट थी वो यहाँ पे पूरी कर ली है। और उसके बाद अब देखिए यहाँ पे अभी आधा आपको प्रॉफिट देखने को मिला है। सो यहाँ से आपको ऐसे ही share में इन्वेस्टमेंट करनी है। motherson sumi यहाँ पे अच्छा है खासा यहाँ पे share हमको देखने को मिला है। जो लोगों ने यहाँ पे निचले लेवल्स के ऊपर इसको खरीदा है वो तो यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ पे अभी प्रॉफिट इसमें देख रहे होंगे। सो जो लोगों ने यहाँ पे निचले लेवल्स के ऊपर इसमें खरीदारी की है उनके लिए यहाँ से मैं कहूँगा कि आप इसमें अभी भी बने रहिए। अगर लॉन्ग टर्म का आप व्यू रखते हैं तो आपको यहाँ पे ही अच्छा खासा रिटर्न देगा, क्योंकि इसका क्वार्टरली रिजल्ट भी अच्छा खासा यहाँ पे हमको देखने को मिला है। और यहाँ पे हम आज की मार्केट के हिसाब से हम देखें तो अब यहाँ पे देखिए सारी मार्केट आज के दिन पॉजिटिव में गई है। वहीं निफ्टी बैंक तकरीबन 2.86% अपसाइड की ओर गया है। वहीं निफ्टी ऑटो सेक्टर जिसका यहाँ पे motherson sumi यहाँ पे देखिए ऑटो सेक्टर का share है यहाँ पे 0.81, यहाँ पे एक परसेंट से थोड़ा कम यहाँ पे हमको देखने को मिला है। लेकिन अच्छी बात है कि यहाँ से ये अपसाइड सारा हमको पॉजिटिव में ही देखने को मिला है। सो यहाँ पे आप देखिए motherson sumi टाटा मोटर्स के बाद दूसरे नंबर पे आती है, जो कि जिसने अच्छा खासा आज के दिन हमको अपसाइड की और मूवमेंट देखने को मिला है। सबसे पहले टाटा मोटर्स लगभग सात सवा सात यहाँ पे परसेंट हमको अपसाइड की ओर गई है। वहीं motherson sumi जिसमें भी और वॉल्यूम जो है वो भी हम देखेंगे बहुत बढ़िया हमको वॉल्यूम देखने को मिला है आज के दिन इसमें, और पाँच परसेंट के अपसाइड के साथ यहाँ पे ये अच्छा खासा ट्रेड हमको दे रही है आज के दिन। सो यहाँ पे मैं आपको यहाँ पे चीज़ दिखा दूँ, जैसे इसने अपना हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को तोड़ा उसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम के साथ अगर इसको टूटता है तब हम इसको यहाँ पे ब्रेकआउट एक अच्छा कह सकते हैं। यहाँ से जो share अब अभी अब अच्छा यहाँ पे खासा अपसाइड की ओर हमको और जाता हुआ देखने को मिलता है। सो यहाँ पे एक इसने हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को तोड़ा है वो भी वॉल्यूम के साथ, और साथ में इसका जो यहाँ पे रिजल्ट आया वो भी यहाँ पे बहुत पॉजिटिव रिजल्ट आया। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट 2020 मार्च का यहाँ पे जो इसकी सेल्स थी आप देखिए 2019 में इसकी सेल्स थी तकरीबन यहाँ पे, सॉरी दिसंबर के महीने में जो इसका क्वार्टरली रिजल्ट आया था उसकी सेल थी 15,600 के आसपास। और यहाँ पे हमको देखेंगे मार्च महीने में भी इसकी अच्छी खासी हमको सेल देखने को मिली है, तकरीबन 15,000 सेम ही यहाँ पे हमको देखने को मिला है। वहीं हम अगर यहाँ पे सारे टैक्सेस वगैरह इंटरेस्ट वगैरह निकाल के हम प्रॉफिट देखें तो प्रॉफिट थोड़ा हमको यहाँ पे कम देखने को मिला है। लेकिन यहाँ पे ओवरऑल हम कहेंगे कि मार्च यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट है जो इसका बढ़िया है, जिसकी वजह से हमको हाँ यहाँ पे आप देखिए अच्छी खासी यहाँ पे कंपनी है, लगभग यहाँ पे सेल्स उतनी ही आई है, सेल्स में बहुत ज़्यादा हमको गिरावट नहीं देखने को मिली है। यहाँ पे भले पिछले साल के मुकाबले हमको यहाँ पे गिरावट थोड़ी ज़रूर देखने को मिली है, लेकिन हमको अच्छा खासा यहाँ पे नेट प्रॉफिट में पॉजिटिविटी देखने को मिली है, जो कि ज़्यादातर शेयरों में हमको नहीं देखने को मिली। मार्च, मार्च के क्वार्टरली रिजल्ट में अच्छी खासी हमको दूसरे शेयरों में गिरावट देखने को मिली है। वहीं motherson sumi ने अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट ज़रूर जनरेट किया, जिसकी वजह से इसमें अच्छी खासी हम बाइंग देख सकते हैं।
सो आज के दिन आप देखिए यहाँ पे हमको लास्ट के आधे एक घंटे के अंदर, सॉरी आप देखिए एक घंटे के अंदर अंदर यहाँ पे जो share है वो तकरीबन 97 के आसपास, आप देखिए 97.70 के आसपास यहाँ पे ये ट्रेड कर रहा था। उसके बाद इसमें अच्छी खासी हमको रैली देखने को मिली और यहाँ से जो share है यहाँ पे आप देखिए यहाँ से एक सौ पाँच रुपये के आसपास यहाँ पे हमको देखने को मिला था। उसके बाद थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग हुई, लेकिन इसमें वॉल्यूम आप देखिए तो इसमें आपके लास्ट के एक घंटे का वॉल्यूम देखिए, अच्छा खासा वॉल्यूम हमको इसमें देखने को मिला, जो कि पूरे दिन हमको इतना वॉल्यूम नहीं देखने को मिला है। और यहाँ से हम कहेंगे कि कल के दिन जब मार्केट खुल, खुलेगी तो motherson sumi में भी हमको शुरू में भी यहाँ पे बाइंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि लास्ट के एक घंटे में भी इसमें अच्छी खासी बाइंग हमको देखने को मिली है। सो यहाँ से कल के दिन भी यहाँ पे motherson sumi अच्छा खासा अपसाइड की ओर जा सकती है अगर, और यहाँ पे हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पे अगर सस्टेन करती है और उसके बाद इसका जो अगला टारगेट है वो आप देखिए वो भी बिल्कुल इसके पास में ही है, यहाँ पे एक सौ आठ रुपये के आसपास यहाँ पे two hundred day moving average का, जो कि आप यहाँ पे ये भी तोड़ता हुआ हमको देखने को मिल सकता है। सो बाकी share आप देखिए यहाँ पे अपने फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के आसपास भी नहीं ज़्यादातर जा रहे, लेकिन यहाँ पे motherson sumi ने यहाँ पे अच्छा खासा रिटर्न आपको दिया है। आप देखिए यहाँ पे पचास रुपये से सीधा एक सौ रुपये के आसपास यहाँ पे ये ट्रेड करा है। सो आपको लगभग यहाँ पे डबल प्रॉफिट दे दिया है। सो यहाँ पे share देखिए आप, यहाँ पे जो हम, मैं आपको यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी का चार्ट दिखा देता हूँ। यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी ने अपने लो बनाने के बाद यहाँ से आप देखिए ऊपर की ओर गया, फिर से थोड़ी इसमें गिरावट देखने को मिली और फिर से यहाँ पे अभी पिछले एक हफ्ते में अच्छी खासी रैली हमको अपसाइड की ओर जाता हुआ देखने को मिल रही है। वहीं हम motherson sumi में की बात करें तो यहाँ पे आप देखिए यहाँ से एक बार लो बनाने के बाद यहाँ से इसने अपसाइड की ओर मूवमेंट पकड़ा, फिर इसी रेंज के आसपास यहाँ पे ये यहाँ पे नैरो होता रहा। जैसे ही इसने अपना ये वाला लेवल तोड़ा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। सो यहाँ पे इस, जो इसका लेवल था वो यहाँ पे नैरो होता गया। नैरो होने के बाद मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि यहाँ से हमको एक अच्छा खासा इसका ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है और वैसा ही हुआ। आप देखिए तकरीबन अस्सी रुपये से लेके ये share जो है वह सौ रुपये के आसपास यहाँ पे आता गया। सो आपको ऐसे ही पैटर्न ऐसे वगैरह ढूंढने पड़ेंगे। जैसे ही यहाँ पे share जो है वह मैंने आपको कहा था नैरो यहाँ पे होता रहा है, नैरो रेंज इसकी होती रही। इसके बाद इसमें हमको ज़रूर ब्रेकआउट देखने को मिलेगा और साथ में अब वॉल्यूम भी इसका यहाँ पे डिक्रीज हो रहा था। इसका मतलब यही होता है कि यहाँ पे हमको एक अच्छी मूवमेंट देखने को मिली थी और यहाँ पे मार्केट ने भी इसका साथ दिया और यहाँ पे मार्केट भी पिछले एक हफ्ते में ऊपर की ओर चली गई और motherson sumi भी अच्छा खासा ऊपर की ओर जा रहा है। सो इसका जो अगला टारगेट है वो तकरीबन आप देखिए जो आज का इसका हाई बना था। सो यहाँ पे मैं पंद्रह मिनट के चार्ट के ऊपर यहाँ पे दिखा देता हूँ जो आज का इसका हाई बना था। अगर आपको फ्रेश पोजीशन इसमें बनानी है तो आप यहाँ पे एक सौ पाँच रुपये के ऊपर यहाँ पे जैसे ही यहाँ पे ये share चल जाता है तो यहाँ पे तकरीबन मतलब कि पाँच परसेंट के ऊपर ही यहाँ पे हमको देखने को मिलेगा अगर कल के दिन अगर इसको एक सौ पाँच का लेवल अगर तोड़ना है तो।
सो अगर पाँच परसेंट हमको अपसाइड की ओर जाता हुआ देखने को मिला तो एक सौ पाँच रुपये के ऊपर यहाँ पे ये सस्टेन करता है, तब आप इसमें सेफ साइड को लेके यहाँ पे इसमें पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं ये यहाँ से ज़रूरी नहीं, यहाँ पे आप देखिए अस्सी रुपये से यहाँ पे ये share जो है वो सौ रुपये तक यहाँ पे चला गया। तो अच्छा खासा अपसाइड की और इसमें रैली देखने को मिली। यहाँ से हो सकता है या हमको थोड़ी सी यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। सो यहाँ से हो सकता है थोड़ा share जो है वो यहाँ पे ज़्यादा ऊपर की ओर ना जाए, एक सौ पाँच के लेवल को कल के दिन शायद ना तोड़ पाए अगर इसमें वॉल्यूम हमको कम देखने को मिलेगा। लेकिन अगर हमको वॉल्यूम के साथ इसमें बाइंग अच्छी खासी देखने को मिलती है लगभग यहाँ पे एक दो घंटे के अंदर अंदर, तब यहाँ से इसमें share जो है एक सौ पाँच का यहाँ पे जो लेवल है इसको तोड़ने के यहाँ पे इसके संकेत ज़्यादा हो जाएंगे और यहाँ से share जो है वो अपसाइड की ओर चला जाएगा। उसके बाद यहाँ से 200 डे मूविंग एवरेज के भी ऊपर यहाँ पे ये जा सकता है, जिस हिसाब से हमको इसमें रैली देखने को मिल रही है। सो जो लोगों ने तो यहाँ पे बाय किया उनको मैं यहाँ पे बिल्कुल कहूँगा कि आप होल्ड ज़रूर इसको कीजिए, आप इसको यहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए ज़रूर रखिए। यहाँ पे ये share आप देखिए, यहाँ पे आपको यहाँ पे मैं निफ्टी बैंक भी यहाँ पे दिखा रहा हूँ। निफ्टी बैंक भी यहाँ पे एक बार ऊपर जाने के बाद यहाँ पे काफ़ी नीचे की ओर आ गई, लेकिन यहाँ पे motherson sumi यहाँ पे एक बार इसने अपना पचास रुपये का लो बनाने के बाद यहाँ से ये हम, हमको अच्छा खासा इसमें बुलिश ही रैली देखने को मिली है। तो यहाँ पे ये share जो हम कहेंगे कि यहाँ पे बुलिश ट्रेंड की ओर ही यहाँ पे ये जा रहा है, जो कि एक अच्छी बात है अगर इसमें खरीदारी करनी है तो। सो इसमें लगभग यहाँ पे एक साल के अंदर अंदर यहाँ पे एक डेढ़ साल के अगर आप रखेंगे तो यहाँ पे पहले लोअर लेवल्स के ऊपर इसमें अच्छी खासी यहाँ पे खरीदारी हुई, इसी के लिए यहाँ पे ये share जो है वो सौ रुपये के आसपास आ गया। लेकिन सौ रुपये से यहाँ पे एक सौ पचास रुपये के आसपास जाना इसके लिए थोड़ा मुश्किल ज़रूर होगा, क्योंकि यहाँ पे जो मंदी चल रही है अभी यहाँ पे पूरे देश के अंदर, उसके हिसाब से यहाँ पे share ने यहाँ से निचले लेवल्स के ऊपर तो अच्छा प्रॉफिट दिया, लेकिन यहाँ से अभी 150 के आसपास यहाँ पे जाना जो कि यहाँ पे 2020 के स्टार्टिंग में हमको देखने को मिला था, वो थोड़ा यहाँ पे हमको टाइम लेता हुआ देखने को मिल सकता है। सो इसका अगला टारगेट होगा 200 डे मूविंग एवरेज। उसके बाद हमको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पे ये सस्टेन करता है, तब यहाँ पे हमको थोड़ा इसमें प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए। यहाँ से हो सकता है 200 डे मूविंग एवरेज को टच करने के बाद फिर से ये थोड़ा नीचे की ओर आ सकता है। सो यहाँ से इसका एक सपोर्ट बनता है हंड्रेड डे मूविंग एवरेज, अगर इसके ऊपर ऊपर यहाँ पे ये share रहता है तब आप इसमें थोड़ी पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन अभी यहाँ पे इसमें एक अपसाइड की और रैली आई और हो सकता है यहाँ पे ये थोड़ा कंसोलिडेट भी कर सकता है। और अपने अगर हम इसने मान लीजिए कंसोलिडेट किया हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के ऊपर ऊपर, तब आज आप इसमें यहाँ पे चार पाँच दिन के बाद इसमें यहाँ पे अगर हंड्रेड डे मूविंग एवरेज के नीचे नहीं ये जाता, इसको नहीं तोड़ता, तब आप इसमें नई पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन इसका जो आप यहाँ पे निचला लेवल है आपको यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रखना पड़ेगा। इस कैंडल की आप लास्ट में रख सकते हैं 94 या 95 के आसपास यहाँ पे इसमें आप स्टॉप लॉस ज़रूर रख के चलिए, क्योंकि यहाँ पे रैली आने के बाद हो सकता है ये थोड़ा सा फिर से डाउन साइड की ओर आ सकता है। तो आपको हर चीज़ के लिए यहाँ पे तैयार रहना होगा। अभी यहाँ पे इसके लेवल में कहूँगा अभी आप थोड़ा टाइम वेट कीजिए अगर आपको यहाँ पे पोजीशन बनानी है, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छी इसने रैली दी, उसके बाद अब यहाँ पे ये थोड़ा कंसोलिडेट ज़रूर कर सकता है। यहाँ पे भी आप देखिए एक अच्छी खासी अपसाइड की और हमको वॉल्यूम के साथ रैली इसमें देखने को मिली। उसके बाद share जो है वो थोड़ा डाउन साइड की ओर आने के बाद यहाँ पे ये थोड़ा नीचे की ओर रुका, उसके बाद इनमें अच्छा खासा अपसाइड की ओर फिर से मूवमेंट देखने को मिला। सो यहाँ से हो सकता है अभी थोड़ा यहाँ पे ये कंसोलिडेट कर सकता है, क्योंकि मार्केट भी अभी पाँच छः दिन एक हफ्ता लगातार ऊपर गई है। हो सकता है यहाँ से थोड़ा नीचे की ओर आ सकती है मार्केट, लेकिन अगर इसने यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी ने अपना दस हज़ार का यहाँ पे आंकड़ा उसके ऊपर यहाँ पे ये सस्टेन करता है, तब यहाँ पे हमको ओवरऑल पूरी मार्केट यहाँ पे बुलिश थोड़ा दिन देखने को मिल सकती है। सो यहाँ से मैं कहूँगा अगर आपका जो शॉर्ट टर्म का अगर व्यू होता है, शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे मैं बिल्कुल भी यहाँ पे बाइंग की अभी नहीं सलाह दूंगा। अभी आप, आप वेट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल बहुत ही ऊपर के लेवल के ऊपर अभी यहाँ पे आपको मिल रहा है। सो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हो तो आप इसमें बाइंग अभी भी थोड़ी बहुत कर सकते हैं, लेकिन यहाँ से मैं कहूँगा इतनी बाइंग अभी यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ से इसने अच्छा खासा हमको अपसाइड की ओर मूवमेंट देखने को मिला है। सो हो सकता है यहाँ से ये थोड़ा हमको प्रॉफिट बुकिंग भी इसमें देखने को मिल सकती है। सो ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो LIKE,SHARE और SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। साथ में जो लोग यहाँ पे SHARE MARKET में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में DEMAT ACCOUNT का लिंक दिया हुआ, वहाँ पे आप जाके DEMAT ACCOUNT का अपना अकाउंट खुलवा सकते हैं और यहाँ पे SHARE MARKET में इन्वेस्टमेंट अपनी शुरू कर सकते हैं। सो ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।